अरको चंडिकर सेक्टर आठ नो की डिवाइडिंग लाइटो पर एक अनियंते गाड़ी ने स्कूल बस को जोरदा टक्कर मार दी टक्कर लगते ही स्कूल बस पलट गई मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल हुए बच्चों को सोला के अस्पतार में भरती करवाया वही घड़ासल पर पहुंचे सब इंस्पेक्टर अर्विंदय ने बताया कि हाथसे में चार स्कूली बच्चों को मामूली चोटे आए थी जिनको उपचार के लिए सेक्टर सोला के अस्पतार ले जाया गया जहां उन्हें फर्स्ट एड के बाद घर भेज़ दिया गया हारां के पुलिस ने घटना को अंजाम देने वाले कार चालक को गिरफतार कर उसका मेडिकल करवा लिया है ब्यूरो रिपोर्ट रूबरू टुडे